Hello friends, welcome to my channel Fit and Flexible. मैं मनीषा कुबल आज आपके लिए क्या लेकर आई हूँ, कुछ नया लेकर आई हूँ। पारिजातक, हरश्रृंगार, प्राजक्ता, पारिजातमु, पगडमलय, शेफालिका, इन कई नामों से जाना जाता है ये वृक्ष। पारिजात ये पुष्प देने वाला वृक्ष है। इसके पुष्प सफ़ेद रंग के होते हैं और इसका गंठल ऑरेंज रंग का होता है। दिखने में ये बहुत ही सुंदर और मोहक होते हैं और इनकी खुशबू का क्या कहना, बहुत ही सुंदर होती है। शाम के वक्त इसके फूल खिलते हैं और रात होते होते ये पूरे वातावरण को सुगंधी बना देता है। ये जो सुगंध है वो सुबह तक ऐसे ही रहती है। वैसे ये वृक्ष मेडिसिनल है, इसलिए यह औषधि के रूप में हमारे जीवन में भी खुशबू दे सकता है। अगर हम इसके पत्तों की और फूलों की चाय बनाकर पीते हैं तो हमें बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। जिन लोगों के शरीर में सूजन है, जिन लोगों की हड्डियां दुखती है, जोड़ों का दर्द होता है, घुटनों का दर्द होता है, Arthritis है या साइटिका का दर्द है, इन सब की दवा है पारिजात के पत्ते। इसलिए इस मेडिसिनल पेड़ को हमें अपने आंगन में ज़रूर लगाना चाहिए। मैंने भी लगाया है और इसका फ़ायदा भी मैं ले रही हूँ। शायद ये इतना मेडिसिनल है इसीलिए इसे शुभ माना गया है। इसके फूल भी भगवान को चढ़ाना शुभ मानते हैं। इसके पत्ते खुरदरे होते हैं और ऊपर से गहरे रंग के होते हैं। चलो तो कुछ पत्ते मैं तोड़ लेती हूँ और इसकी चाय कैसे बनानी है वो आपको दिखाती हूँ। वैसे हर एक जन इसकी चाय अलग-अलग तरीके से बनाता है। कोई इसे मिक्सी में पीस कर बनाता है तो कोई इसे उबाल कर आधा बना देते हैं, काढ़ा जैसे बनाकर पीते हैं। मैं इसे डॉक्टर खादर वली जी जैसे बताते हैं वैसे आपको बनाकर दिखाऊंगी। देखो कुछ पत्ते मैं लेकर आई हूँ, अब इसकी हम चाय बनाएंगे। इसमें से आठ पत्ते मैंने लिए हैं। इसे अब मैं साफ धो लूँगी। इसे साफ़ करने के लिए मैंने पानी में थोड़ा सा नमक डाला है और एक से दो मिनट के लिए मैं ऐसे ही इसे भीगने दूंगी। अब दो मिनट हो गए हैं। अब मैं इसे वापस अच्छे से हिलाकर पानी में से निकाल कर साफ़ पानी में एक बार और धो लूँगी। और एक तरफ हमें अभी गैस पर बर्तन चढ़ा देना है और एक कप पानी इसमें उबलने के लिए रख देना है। जैसे ही पानी में उबाल आता है हमें उसमें पत्ते ऐड करने हैं और घड़ी में देखकर बराबर तीन मिनट तक इसे उबलने देना है, वो भी मीडियम गैस पर, एकदम फास्ट गैस पर इसे नहीं उबालना है। देखो पत्ते मैंने अच्छे से डुबो दिए हैं पानी में। अब इसे उबलने के लिए रख दिया है। अगर आप चाहो तो पत्ते तोड़कर भी डाल सकते हो।
पानी का कलर चेंज होने आया है और हमारे तीन मिनट भी अभी होने आए हैं। जैसे तीन मिनट कंप्लीट होते हैं हमें गैस बंद कर देना है और इसे ढककर वापस दो से तीन मिनट ऐसे ही रख देना है। अभी तीन मिनट हो गए हैं। अभी इसे हमें छान कर लेना है। छानने के लिए हमें स्टील की छलनी लेनी है, प्लास्टिक की बिल्कुल नहीं यूज़ करनी है। अभी इसे छान कर मैं एक गिलास में ले रही हूँ और इसे गुनगुना होने के बाद या नॉर्मल ठंडा जब होगा तब इसे पीना है। डॉक्टर खादरवली जी कहते हैं कोई भी पेय और कुछ भी खाना हमें एकदम गरम-गरम नहीं खाना है। एक तो गुनगुना चलेगा, नहीं तो नॉर्मल टेम्परेचर पर लाकर हमें उसे पीना है। ये जो काढ़ा है ये हमें सुबह खाली पेट लेना है। एक ही प्रकार का पत्ते का काढ़ा हमें छः दिन लगातार लेना है। छः दिन के बाद हमें दूसरे पत्ते का काढ़ा लेना है, जैसे कि कड़ी पत्ते का काढ़ा या फिर पेरू के पत्तों का काढ़ा, पेरू यानी गुआवा, उसके पत्तों का काढ़ा भी हम पी सकते हैं। वैसे ही नीम के पत्ते का काढ़ा भी हम पी सकते हैं। ऐसे हमें रोटेशन में रहना है, फिर वापस हमें prajakta ke patto पर आना है। ऐसे छः छः दिन हमें अलग-अलग पत्तों का काढ़ा पीना है। अगर वाकई में आपको अपने हड्डियों के दर्द से छुटकारा चाहिए तो ये prajakta ka kadha पीना शुरू कीजिए। और आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइए और लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए। बाय फ्रेंड्स, कल फिर मिलेंगे।